बिस्मिल्लाइ रह्मानी रहीम, अस्सलाम उनेकुम हम अपने अगले लेक्चर की तरफ चलते हैं, यूनिट नमबर 7, एलेक्ट्रो, केमिस्ट्री ही हम कंटीन्यू कर रहे हैं, और आज का हमारा टॉपिक है, एलेक्ट्रो प्लेटिंग प्रोसेस, ठीक है? इससे पहले हम कोरोजन पढ़ चुके थे, और कोरोजन में हमने एलेक्ट्रो प्लेटिंग को as a measure लिया था, as a preventing measure लिया था, कि वो कोरोजन को कैसे रोकने से, रोकने में मदद देती है, ठीक है? तो देख लेते हैं कि एलेक्ट्रो प्लेटिंग का प्रोसेस होता क्या है? एलेक्ट्रो प्लेटिंग जो है, वो प्रोसेस है, जिसमें एक मेटल अबजेक्ट को दूसरे मेटल अबजेक्ट से लियर किया जाता है, ठीक है? एक metal को एक दूसरे metal की तिन लियर चड़ाई जाती है, ठीक है? इसको हम कहते हैं के electroplating का process है और वो जो तिन लियर उसके उपर चड़ाई जाती है, वो किस process के दुरू चड़ाई जाती है? वो electrolysis के process के दूरू चड़ाई जाती है यानि ऐसे नहीं है कि आपने एक metal दिया उस पर दूसरे metal डाल दिया और यह आपकी electroplating होगी बल्के इसका एक proper process है जिसको electrolysis कहते है electrolysis के थूँ एक metal पर दूसरे metal की layer चड़ाई जाती है अच्छा फिर usually ऐसा होता है कि जो electroplated coating होती है वो तकरीबन 0.002 इंच या 0.05 mm की मोटाई के बराबर होती है अब इंच कितना छोटा होता है 0.5 भी नहीं है आपके पास जो इंच के lines होती है ठीक है यह है आप आदा इंच देखो कितना है वो भी नहीं 0.5 नहीं कह रहे है ठीक है, 0.1 भी नहीं कह रहे हैं, यह एक हिस्सा भी नहीं कह रहे हैं, उस 1 का भी 0.002 हिस्सा, जो क्या आपको शायद देखने में नजर भी ना आई, इतना उसकी मुटाई होती है उस कोटिंग की, ठीक है, ख्लियर होगे बाल, electroplating एक ऐसा process है, जिसमें एक metal को, कौनसे metal को? जो क करोड होता हो, उसको दूसरे metal से कौट किया जाता है, ठीक है, किस process के तुरू? electrolysis के तुरू क्यों कोट किया जाता है क्योंकि वो जो दूसरा metal होता है वो resistant होता है corrosion के यानि उसमें corrosion नहीं होती आसानी से या फिर होती ही नहीं है इसलिए उसको हम coat कर देते हैं पहले वाले metal पे तो उससे हम क्या करते हैं कि corrosion से बच जाते हैं और वो जो layer होती है उसकी मोटाई हमारे पास 0.002 इंच या फिर 0.05 mm के बराबर होती है Electroplating जो होती है वो electroplating cell के through होती है एक cell construct किया जाता है उस cell में एक metal जो के हमने plate करना है वो as a cathode react करेगा और एक metal जिसको हमने deposit करना है वो as an anode react करेगा ठीक है और ये जो cathode और anode react करेंगे ये कब react करेंगे हम बात कर रहें electrolysis की electrolysis मतलब passage of electricity electricity कब पास होती है जब हम किसी कोई ऐसा compound लेते हैं जो के अपनी molten form में या फिर अपनी aqueous form में electricity को conduct कर सकता हो तो इसका मतलब हमें एक aqueous solution salt की form में भी चाहिए होगा हमने electroplating करनी है उसके लिए हमने एक cell बनाना है जिस metal को आपने plate करना है वो as a cathode react करेगा जिस metal को आपने deposit करना है मतलब जिसकी layer बनानी है वो as a node react करेगा और एक salt आप लोगे जो as an aqueous solution act करेगा ताके electricity जो है वो conduct भी तो हो सके है ना तो electrolysis में reaction हम देखेंगे यह हमारे पास एक general reaction है इसलिए हम इसको M को generally ले रहे हैं ठीक है यह हम किसी particular metal की बात नहीं कर रहे हैं लेकिन हम सिफ metal की बात कर रहे हैं कि एक metal ने anode पे oxidation करनी है oxidation किस form में loss of electrons की form में यानि एक metal ने अपने दो electron lose किये तो oxidation हो गई कहां पे anode पे अब यह electrons फारग हो गए यह electrons दूसरे metal ने जो के पहले से ही ionic form में था उसने फोरण से attract कर लिए तो हमारे पास metal जो है वो neutral form में आ गया अब यहां पी क्या हो रहा है gain of electrons तो gain of electrons is known as reduction loss of electrons is known as oxidation तो anode पे क्या हो रही है oxidation हो रही है और cathode पे क्या हो रही है reduction हो रही है ठीक है loss of electrons oxidation जो के anode पे होती है usually gain of electrons reduction जो के cathode पे होती है usually और M क्या शो कर रहा है metal को शो कर रहा है ठीक है यह एक general reaction हमने शो किया है जिसमें एक metal as anode react कर रहा है दूसरा metal as an cathode react कर रहा है और salt जो है वो as aqueous medium खुद को act कर रहा है clear होगे बात अच्छा जी next हम क्या कह रहा है कि electroplating जो है वो यूज कहा होती है electroplating use होती है किसी भी metal object को better अच्छी appearance देने के लिए या फिर उनको corrosion से रोखने के लिए या फिर उनको wear से रोखने के लिए वेर क्या होता है surface failure corrosion मतलब corrosion deep भी हो सकती है अगर आपके पास इतनी मोटी layer है iron की तो इसका मतलब वो पूरी के पूरी layer जो है वो corrode होगी लेकिन wear में हम क्या कह रहे है कि उसमें सिर्फ जो ऊपर वाली surface होती है न वो fail हो जाती है वो corrode हो जाती है या फिर rust की corrosion का ही एक word है ठीक है तो इसलिए table wear जो होते है ट्रेज जो होते है डेकुरेटव आइटंस जो होते है या फिर जूल्री जो होती है उन सब को या तो गोल से Plated किया जाता है यानि उनके Electro Plating होती है या Silver से या फिर Copper से भी ठीक है ताकि उनको ज्यादा से ज्यादा Attractive बनाया जा सके फिर हो गई यहां तक बात कि Electro Plating Objects को अच्छी Appearance देने के लिए भी यूज होते हैं अच्छी Appearance के हमारे पास यहां पे कुछ एक्जाम्पल्स हो गई अच्छा अब Electro Plating Process के अलग-अलग टाइप से ठीक है और उन टाइपस को हम Classify करते हैं किस बेसिस पे कि हम कौन से टाइप का Compound यूज कर रहे है जिसकी हमने Electro Plating करनी है यानि जिसको हमने Coat करना है उस Corrosive Metal पे जिसके Corrosion होती है ठीक है जैसे अगर हमने Gold की Plating करनी है तो इसका मतलब क्या है Gold Plating 10 की करनी है तो 10 Plating होगा Silver की करनी है तो Silver Plating Copper की करनी है तो Copper Plating यानि जिस वाले Metal की आप Plating कर रहे हो ठीक है जिसके आपनी जो उपर वाली layer जिसकी चड़ार है उस वाले का हम नाम रखेंगे Electro Plating के साथ उसी basis पे हम Types को Classify करते हैं ठीक है जी तो ऐसी ही हमारे पास कुछ Plating है जो के अपने नाम के According Classify हुई हुई है जिसमें से हम पहली देखेंगे वो है Electro Plating of Tin अब देखो नाम आ रहा है Electro Plating of Tin तो Tin का यह मतलब नहीं है कि Tin कोरोड हो रहा है और उस पे किसी और चीज़ की प्लेटिंग हो रहा है बलकि इसका यह मतलब है कि कोई और Metal कोरोड हो रहा है और उस पे हम Tin का Cover चड़ा रहे है ताके हम उसको Corrosion से बचा सके तो Tin की Properties क्या है कि यह Malleable है Ductile है किसी भी शेप में Convert हो सकता है अपनी Rigidity खोए बगएर Highly Crystalline Crystalline form में होता है Silvery White होता है ठीक है और यह Metal जो है यह Corrosion को Resist करता है चाहे वो Distant Water हो Sea Water हो Soft Tap Water हो ठीक है यानि क्या कहा था Corrosion में हमने 2-3 चीजों के बारे में बात की थी हमने बात की थी Atmospheric Oxygen की हमने बात की थी Moisture की यानि Water की और हमने बात की थी Oxides की ठीक है Acidic Oxides की तो यहां पी क्या कहे रहे कि पानी तो जिस भी किसम का हो चाहे वो समंदरी पानी हो चाहे वो Distilled पानी हो या चाहे वो आम नलके का पानी हो इन तीनों पानी का कोई एसर नहीं होगा यानि यह जो Moisture है यह इसको Corrode नहीं करेगा किसको टिन को अगर आप इसके लिए और किसी और पे चड़ा देते हो लेकिन Acids जो है Alkalies जो है और Acid Salts जो है वो इस पे Attack कर सकते हैं यानि वो इसको Corrode कर सकते हैं इनका कोई Effect नहीं है ठीक है यानि यहां पर कोई Corrosion होती है लेकिन इसका Effect होता है ठीक है तो As Effect होता है तो इसका मतलब Corrosion भी होगी Clear हो गए बात अच्छा जे तो यह जो Plating होती है Tin Plating इसको कहते हैं ठीक है नाम पर उसका नाम दे दिया है Tin Plating जो होती है वो Use होती है Extensively Ferrous और Non Ferrous Surfaces को Protect करने के लिए ठीक है यानि जो Iron के Surfaces होते हैं उसको Protect करने के लिए जब वो Ferrous और Non Ferrous के Form में हो तब उन उपर वाली Layers को Surface को Protect करने के लिए Tin Plating इसका होती है अब Tin Plating किस लिए यूसफुल होती है Food Processing Industry के लिए यूसफुल होती है क्यों? क्योंकि वो Non Toxic होते हैं Ductile होते हैं Corrosion Resistant होते हैं तो इनकी अच्छी ductility की वज़ा से Tin जो है वो Allow करता है कि वो Base Metal Sheet को Coat करें और फिर उसको Shapes दे दे बगएर किसी Damage के Surface of Tin Plating लिए यानि जो भी दूसरा Metal आप ले रहे हो ठीक है? Food Industry में अगर आप उसके फर्स करोब बरतन बना रहे हो है ना? तो उसके उपर covering किस चीज़ की है? Tin की है तो क्योंके Tin जो है वो ductile है यानि वो किसी भी शेप में ढाला जा सकता है तो उस ductility की वज़ा से Tin अलाव करता है कि उस दूसरे Metal की भी किसी भी शेप में variety of shape जो है बनाये जा सके बगएर उसको तोड़े क्यों बगएर उसको तोड़े? क्योंके भई हमने उस पर Tin की electroplating की है और Tin की ये quality है ये property है हमने यहाँ पर ही बोल दिया था कि वो ductile है ductile मतलब उसको तोड़े बगएर आप किसी भी शेप में ढाल सकते हो तो यहाँ पर भी हम किसी भी शेप में डाल सकते हैं जो plating वाली layer है ठीक है? आच्छा तो इसकी वज़ा से Tin जो है वो provide करता है copper के लिए भी protection nickel के लिए भी और दूसरे non-ferrous metals के लिए भी protection provide करता है लेकिन steel के लिए tin protection provide नहीं करता अब steel के बारे में हम पिछले ही lecture में देख चुके हैं के steel pure metal नहीं है steel जो है वो एक alloy है और वो alloy बना है iron, chromium और copper से तो इसमें तो already rusting होती ही नहीं है तो इसलिए इसको steel के लिए tin को नहीं use किया जाता बलके non-ferrous और ferrous metals के लिए यूज किया जाता है ठीक है जी अच्छा अब electroplating के दोरान जो tin का mixture यूज होता है tin salts का mixture यूज होता है उसको पानी में dissolve करते हैं यानि आप किस की बात करें cell की बात करें मैंने आपको बताया था कि electroplating जब होती है तो उसके लिए एक cell form होता है एक cell के तुरू ही यह सारा process होता है तो उसमें एक जो है वो as a cathode react करते हैं दूसरा as anode react करता है तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं कि electroplating का हमने process करना है उसके लिए हमने एक mixture लिया tin salt का और उसको हमने dissolve कर दिया पानी में जब electric current पास हुई electric current कौन से process में पास हो रही है electrolysis में यानि हमारे पास process कौन से चल रहे है electrolysis का process electrolysis की तुरू current पास हो रहे है पानी से तो tin जो है वो ions में convert हो रहे है और वो ions जो है वो दूसरा metal जिस भी metal की हमने coating करनी है उस metal की तरफ attract हो रहे हैं, ठीक है, तो जब उस metal की तरफ attract होंगे, तो वो create करेगी एक permanent coating of tin, बात clear हो गई, हम electroplating कर रहे हैं, उसमें हमारे पास tin salt का solution है, ठीक है, यह हमारे पास electrodes है, सही, अब जब पानी के अंदर, यहां पे पानी भी है, जब electricity पास होती है, तो तब क्या होती है, कि tin जो है, वो ions में convert हो जाते हैं, और यह ions जो है, यह जाके दूसरे metal पे चिपक जाते हैं, और इस चिपकने की वज़ा से एक permanent coating हो जाती है, उस metal पे tin की, जिसकी वज़ा से हम यह कह देते हैं, कि भई, वो metal tin plated हो गया है, ठीक है जी अच्छा, अब यह plating जो है, यह एक effective method है, base metals जैसे iron को corrosion से बचाने के लिए, यहाँ पे steel भी mention है, steel को नहीं corrosion से बचाए जाता, क्योंकि steel जो है, वो हमारे पास pure metal नहीं है, बलके alloy है, ठीक है, तो alloy जो है, वो तो already खुद उनमें यह property होते हैं, कि वो बहुत जादा resistant होते है corrosion की तरफ, ठीक है, अच्छा, zinc plating जो है, वो भी use हो सकती है, corrosion की resistance को improve करने के लिए, zinc जो है, वो, हमने क्या कहा पिछली slide में, कि हम tin use करते हैं, food industry में, तो अब यहाँ पे हम यह भी कह रहें के, बहुत जिंक plating जो है, वो भी use हो सकती है, corrosion को, corrosion resistance को improve करने के लिए, तो हम इस इसको क्यों नहीं use कर लेते, food industry में, तो इसका जवाब आगे ही फॉरल से मिल गया है, हमें, कि zinc जो है, वो toxic है, food या medical applications के लिए, तो इसलिए, इन दोनों types के लिए, हम zinc की plating कभी भी नहीं use करेंगे, बलके tin की plating, जो है, वो use होती है, food industry के लिए भी, और medical application के लिए, क्यों zinc नहीं use होता है, क्योंकि वो toxic है, ठीके जी, और दूसरी वज़ा ये है, कि जो tin plating होती है, क्योंकि medical application में पी आपके पास जो tools होते है, ठीके या फूड इंडूस्ट्री में भी, जो आपके पास material होता है, उसके लिए, अलग-अलग shape में डलना जरूरी है, तो tin हमने पहले किसी भी surface में डालना, किसी भी दूसरी shape में डालना बहुत ज्यादा easy हो जाता है, clear होगी यहां तक बात, अच्छा जी, फिर हम क्या कहते हैं, एक drawback है, यह तो हमने अब तक क्या देख लिए, हमने इसकी properties देख लिए, इसके यह फाइदे हैं, इसलिए, यह food industry में भी use हो सक सकता है, अब हम क्या कह रहे हैं, कि एक जो potential drawback के tin plating का, वो यह है, कि यह इतना effective नहीं है, जितना के zinc plating, ठीक है, अब हमने सारी properties हो देख ली, वो सब कुछ ठीक है, कि यह resistant भी है, यह ductile भी है, ठीक है, और यह food और medical application के लिए non-toxic भी नहीं है, लेकिन अगर हम corrosion के resistance पे आ जाए, तो zinc plating के मुकाबले में tin plating जो है, वो इतना effective नहीं है, यानि कम resistance प्रोवाइड करेगा corrosion के आगे, ठीक है जी, तो अगर materials को protect करने की ही बात है, तो इसका मतलब यह कम काम कर सकता है, यानि यह इतना effective नहीं है, यह हम कर तो देंगे, ठीक है, आपको पता है कि electro plating भी simply नहीं होती है, आपने कोई ऐसे coat नहीं करना, आपने electrolysis के दुरू करना है, प्रोपर आपको electricity चाहिए होगी, ठीक है, तब जाके यह process होगा, तो अगर इतना सारा खर्चा करने के बाद भी, उसका result वो नहीं मिल रहा तो फिर क्या फाइदा कि हम tin की plating यूज करें, जब कोई भी galvanized metal damage होता है, या scratch होता है, तो उसके नीचे जो metal होता है, वो वापस से क्या हो जाता है, वो expose हो जाता है, तो हमने अब एक metal पे, यानि iron पे हमने, ठीक है, हमने iron पे कर दी है tin की plating, यह हमारे पास है iron, अब जब हम खुद ही कह रहे हैं कि यह इतना effective नहीं है, तो इसका मतलब कुछ time के बाद इसने खराब हो जाना है खुद भी, जब यह layer ही नहीं रहेगी, तो इसका मतलब iron जो है, वो वापस से क्या हो जाएगा, expose हो जाएगा rust और corrosion से, है ना, तो इसलिए हम क्या कहते हैं, क यह तिन जो है, वो soft metal है, अगर वो soft है, तो इसका मतलब वो आसानी से damage हो सकता है, ठीक है, और इस metal को पिर हम अगर electroplating के लिए use करते हैं, तो यह इतना effective नहीं होगा, जितना हमारे पास zinc plating हो सकता है, ठीक है जी, तो इसको यह जो tin है, यह material होल्ड नहीं कर सकता, इसके अंदर वाले temperature, जो cold temperatures होता है न, उसमें यह hold नहीं कर सकता, तो इसको freezing conditions में भी हम use नहीं कर सकते, तो बही दो तीन फाइदे होने के बाद यहाँ पे इतने सारे इसके नुकसानात आ गए, तो पिर हमें क्या जरूरत है tin को use करने की, इसलिए जो है, टिन के बजाए zinc pl रखिएगा कि zinc plating जो है, वो फिर food industry और medical application में नहीं use की जाएगी, क्यों, क्योंकि वो उसके लिए toxic होती है, तो I hope यहाँ तक आपको electroplating का process समझा गया होगा, thank you